नमस्कार दोस्तों, ये दर्दनाक दास्ता है एक IAS अफसर बनी लड़की की। शाम के पांच बज रहे थे और प्रतिज्ञा दरवाजे पर टकटकी लगाए खड़ी थी, क्योंकि उसके भैया जो दिल्ली में एक प्राइवेट कंपनी में काम करते थे वो घर आने वाले थे। भैया के आते ही प्रतिज्ञा बहुत खुश हुई और उनसे ढेर सारी बातें करी। प्रतिज्ञा ने अभी-अभी बीए में दाखिला लिया था। तभी प्रतीक, जो कि प्रतिज्ञा का भाई था, पूछता है कि प्रतिज्ञा आगे का क्या प्लान है? तू तो बचपन में बोलती थी कि मैं IAS बनूंगी, तू तैयारी क्यों नहीं शुरू करती? एक काम कर, तू मेरे साथ दिल्ली चल और वहीं रहकर UPSC की तैयारी कर। और फिर प्रतीक उसे IAS के रुतबे के बारे में बताता है। और अब प्रतिज्ञा सपने देखने लगती है और भाई के साथ दिल्ली आ जाती है। दिल्ली पहुंचकर सोचती है कि IAS बनकर ये करूंगी, वो करूंगी, ऐसा करूंगी, वैसा करूंगी, लेकिन वह पढ़ाई में ज्यादा ध्यान नहीं देती जितना कि एक रियल UPSC स्टूडेंट को देना चाहिए। यह सब देख प्रतीक समझाता है कि बेटा सपने देखना अच्छी बात है, लेकिन बंद आंखों से नहीं बल्कि खुली आंखों से देख, क्योंकि खुली आंखों से देखे गए सपने सच होते हैं जो इंसान को सोने नहीं देते। वह प्रतिज्ञा के लिए स्ट्रेटजी बनाता है और प्रतिज्ञा उसे फॉलो करना शुरू कर देती है। लेकिन एक दिन अचानक ऑफिस से प्रतीक फोन कर प्रतिज्ञा को बताता है कि मेरा ट्रांसफर बैंगलोर हो गया है और अब उसे दिल्ली से बैंगलोर जाना पड़ेगा। प्रतीक बैंगलोर चला जाता है और अब प्रतिज्ञा दिल्ली में अकेली हो जाती है। क्योंकि प्रतिज्ञा के दिल्ली में कोई दोस्त भी नहीं था तो वह रोज भाई से बात करती रहती और प्रतीक उसे हौसले को बढ़ाता। ऐसे में तीन साल बीत गए और प्रतिज्ञा का ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया और अब वह UPSC परीक्षा के लिए एलिजिबल हो चुकी थी, यानी कि UPSC परीक्षा देने के लिए योग्य हो चुकी थी। और इधर प्रतीक की शादी हो चुकी थी। बबीता, जो कि प्रतीक की पत्नी थी, उसे पसंद नहीं था कि प्रतीक बहन की पढ़ाई का खर्चा उठाए। अब प्रतिज्ञा के सामने आर्थिक तंगी एक चुनौती बन चुकी थी। उसके पापा, उसने पापा से अपना सारा पैसा बेटी की पढ़ाई में, यानी कि प्रतीक की पढ़ाई में लगा दिया था। जी हाँ, उसके पापा ने अपना सारा पैसा अपने बेटी की पढ़ाई में लगा दिया था, यानी कि प्रतिज्ञा के भाई की पढ़ाई में लगा दिया था। और अब प्रतिज्ञा का खर्चा उठाने में वो असमर्थ थे। प्रतिज्ञा की जीएस की तैयारी तो हो चुकी थी, लेकिन पैसों की कमी के चलते वह ऑप्शनल की कोचिंग नहीं कर पाई थी, यानी कि अपने वैकल्पिक विषय की कोचिंग नहीं कर पाई थी।
वह परेशान थी कि ऑप्शनल सब्जेक्ट की तैयारी के बिना मैं मुख्य परीक्षा कैसे पास करूंगी और माँ को फोन कर रोने लगती है। उसकी मम्मी कहती है, हम घर बेच देंगे लेकिन बेटी के सपनों को चकनाचूर नहीं होने देंगे। अब प्रतिज्ञा अपनी पढ़ाई में जोरों से लग जाती है और ऑप्शनल की कोचिंग शुरू करती है, लेकिन सही गाइडेंस ना मिलने के कारण वह मुख्य परीक्षा पास नहीं कर पाती और टूट जाती है। उसके जहन में घर वाली बात बार बार आती है क्योंकि घर बेच माँ बाप ने अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी थी। जब यह बात उसके मामा को पता चलती है कि वह मुख्य परीक्षा में फेल हो गई है तो उसे खूब ताने सुनाते हैं, ऐसी भी कौन सी पढ़ाई जो माँ बाप को बेघर कर दे। वह जोर जोर से रोने लगती है। तभी उसकी माँ उसका हौसला बढ़ाते हुए जवाब देती है कि छोटे से घर के बदले हमारी बेटी हमें बंगला देगी। जी हाँ, जिला अधिकारी का बंगला। प्रतिज्ञा यह शब्द सुनकर भावुक हो जाती है और उसी वक्त प्रतिज्ञा यह प्रतिज्ञा करती है कि UPSC परीक्षा पास करके वह माँ की बातों को सच साबित करेगी। प्रतिज्ञा अब और भी ज्यादा मेहनत में लग जाती है और अपने सीनियर्स की मदद से अपने वैकल्पिक विषय को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग करती है। वह पिछली भूल को दोहराना नहीं चाहती थी। इस बार वह प्रीलिम्स मेंस पास कर इंटरव्यू देती है और रिजल्ट का इंतजार कर रही होती है। तभी अचानक एक दिन घर से फोन आता है कि उसकी मां की तबीयत बिगड़ गई है और प्रतिज्ञा को झांसी आना पड़ता है। अब वह घर में माँ का ध्यान रख रही होती है। मम्मी उसे बार बार बोलती है कि तू चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा, तू जरूर पास होगी, तुझे इस बार परीक्षा पास कर सभी को जवाब देना है। माँ की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी और उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ता है। क्योंकि हॉस्पिटल का एक दिन का खर्चा पांच हजार रुपए था। प्रतिज्ञा परेशान थी कि पैसे कहां से जुटाएं और इधर मां के स्वास्थ्य में गिरावट जोरों से जारी था और डॉक्टर साहब बताते हैं कि इसका सिर्फ एक ही इलाज है, ऑपरेशन, जिसमें जिसके लिए दो लाख रुपए की जरूरत होगी। प्रतिज्ञा बैंगलोर भैया को कॉल करती है कि कुछ मदद मिल जाए। प्रतीक उसे पैसों के लिए हाँ कर देता है, लेकिन जैसे ही यह बात उसकी पत्नी बबीता को पता चलती है कि वह घर पर दो लाख रुपए भेज रहा है, सुनकर गुस्सा हो जाती है। उसे पसंद नहीं था कि प्रतीक अपने घर वालों की आर्थिक रूप से मदद करे। वह प्रतिज्ञा को फोन कर मना कर देती है। प्रतिज्ञा सुनकर रोने लगती है। उसे समझ नहीं आता कि वह करे तो क्या, कहां से पैसे लाए। बस एक ही उम्मीद थी, UPSC का रिजल्ट।
वह डॉक्टर से रोककर यह बात बताती है और रिक्वेस्ट करती है कि आप मम्मी का ऑपरेशन करिए, पंद्रह दिनों के बाद मेरा UPSC का रिजल्ट आ जाएगा। अगर मैं उसमें पास हो गई, पास कर गई तो मैं आपके सारे पैसे दे दूंगी। डॉक्टर सुनकर हंसने लगते हैं कि बड़े-बड़े महारथी भी इंटरव्यू से बाहर हो जाते हैं, तुम तो सिर्फ बुंदेलखंड विश्वविद्यालय से बीए पास हो। प्रतिज्ञा जोर-जोर से रोने लगती है। तभी अचानक उसकी आवाज सुनकर बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अमित अग्रवाल आ जाते हैं, जो वहीं मौजूद होते हैं और डॉक्टर साहब के अच्छे दोस्त भी होते हैं। उन्हें प्रतिज्ञा का चेहरा देखकर याद आ जाता है कि ये तो बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की गोल्ड मेडलिस्ट है और प्रतिज्ञा से वो सब पूछते हैं। प्रतिज्ञा उन्हें सब डिटेल में बताती है। अमित अग्रवाल झांसी के नामी प्रोफेसर थे। वे डॉक्टर साहब से बात करते हैं और उन्हें अपनी गारंटी पर ऑपरेशन के लिए राजी करवा लेते हैं। वो जानते थे कि प्रतिज्ञा बीयू की होनहार स्टूडेंट थी। उन्हें पता था कि आने वाले रिजल्ट में प्रतिज्ञा का नाम UPSC की पीडीएफ लिस्ट में जरूर होगा। एक जौहरी को हीरे की सही पहचान थी। अमित अग्रवाल के कहने पर प्रतिज्ञा की मां का ऑपरेशन हो जाता है और वह ठीक हो जाती हैं। प्रतिज्ञा प्रोफेसर को धन्यवाद देती है। अब सभी को रिजल्ट का इंतजार था। एक तरफ घर दांव पर लगा था तो दूसरी तरफ डॉक्टर साहब के दो लाख रुपए भी चुकाने थे और सबसे बड़ी बात अपने प्रोफेसर की उम्मीदों पर खरा उतर उनकी बातों को सच साबित करना था। आखिरकार वो दिन आ गया और प्रतिज्ञा का फोन बजता है और अमित अग्रवाल बोलते हैं, प्रतिज्ञा तुमने UPSC की परीक्षा में टॉप किया है। झांसी के साथ साथ तुमने बुंदेलखंड विश्वविद्यालय का नाम पूरे देश में रोशन किया है। प्रतिज्ञा खुशी से झूम उठती है। मम्मी पापा सब बहुत खुश हो, खुश होते हैं। प्रतिज्ञा भी प्रतिज्ञा से माफी मांगती है। प्रतीक भी प्रतिज्ञा से माफी मांगता है और कहता है, तूने बचपन के सपनों को सच कर दिखाया है। इधर यूपी गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश सरकार प्रतिज्ञा को पांच लाख रुपए पुरस्कार के तौर पर कैश देती है। प्रतिज्ञा तुरंत प्रोफेसर अमित के साथ हॉस्पिटल जाकर डॉक्टर के दो लाख रुपए चुकाती है और धन्यवाद बोलती है। प्रतिज्ञा अब IAS बन चुकी हैं और मम्मी के बंगले वाली बात को सच कर दिखाया है। जी हाँ, उन्होंने अपनी बंगले वाली बात को सच कर दिखाया है। दोस्तों, यदि आपने अपने लक्ष्य के प्रति पूर्णतः समर्पित हो जाते हो, अपने लक्ष्य के प्रति दिलो जान से लग जाते हो, तो प्रतिज्ञा की तरह आप भी अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हो। कोई भी लक्ष्य हो, किसी भी लक्ष्य को यदि आप हासिल करना चाहते हो, वो लक्ष्य बनाया है किसने है? मनुष्य ने ही तो बनाया है। एक यदि वो लक्ष्य एक मनुष्य ने बनाया है तो वो एक अगला मनुष्य उसे हासिल भी कर सकता है। कोई लक्ष्य बड़ा नहीं होता, बल्कि आपके इरादे छोटे होते हैं। जिस दिन आपने इरादे बना लिए, इरादे बड़े कर लिए, उस दिन आपको वो लक्ष्य मिलेगा ही मिलेगा, कोई दो राय नहीं है। IAS क्या, IAS बहुत छोटी चीज है। IAS से भी बढ़कर जो भी चीजें आप हासिल करना चाहते हैं वो हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है यदि आप अभी तक सुन रहे हैं तो आज से ही लग जाएंगे। इन उम्मीदों को, अपनी उम्मीदों को अपनी उम्मीदों पर खरा उतरे और आज से ही ये डंके की चोट पर लग जाए, किताबें पढ़ें, आंसर राइटिंग करें, जितनी भी चीजें UPSC के लिए चाहिए जी जान से रात दिन एक करके UPSC के अंतिम रिजल्ट में अपने पीडीएफ में नाम तो लाओ यार आप। मुझे उम्मीद है यदि आप अपनी दिलो जान से लगेंगे तो अगले साल आने वाले पीडीएफ लिस्ट में ए बी सी डी आपका जो भी नाम है उसमें सुनहरे अक्षरों में आपका नाम, रोल नंबर और रैंक के साथ जरूर होगा। मुझे उम्मीद है आज की इस वीडियो के साथ मैं आपको बहुत कुछ समझाने की कोशिश में जो मेरे, जो मेरा प्रयास था वो उसमें, अ, कारगर साबित हुआ। मुझे उम्मीद है यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। ज्यादा कुछ नहीं करूंगा, यदि आपको अच्छी लगी तो शेयर कर दें, लाइक कर दें और कमेंट्स में अपनी, अ, राय दें और लाइक शेयर दोनों करें। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।